So hello friends, welcome back to my channel. तो भाई आज आया हूँ मैं एक नए टॉपिक के साथ, जिस टॉपिक पे मैंने पहले आज तक कोई वीडियो नहीं बनाई थी, और वो टॉपिक है सीए के अंदर जो दूसरा रूट है जिसे बोलते हैं हम Direct Entry Route। हमारे पास दो रूट होते हैं, तो फाउंडेशन रूट जो नॉर्मली सबको पता रहता है, और एक है Direct Entry Route। तो मैं आज इस वीडियो में Direct Entry Route के बारे में कंप्लीट डिटेल्स देने वाला हूँ, जिससे कि जो भी बच्चे Direct Entry Route की तरफ से जाना चाहते हैं, सीए के अंदर एंट्री लेना चाहते हैं, उनको सारी डिटेल्स एक कंप्लीट इसी वीडियो में मिल जाए। तो वीडियो को एंड तक देखते रहना और लाइक कर देना वीडियो को अगर तुम्हें पसंद आए, और साथ के साथ कमेंट भी करना अपना फीडबैक, और अगर आपको कोई भी दिक्कत आती है तो तुम कमेंट कर सकते हो। तो without wasting any time start करते हैं वीडियो को। तो वीडियो को हम सबसे पहले स्टार्ट करेंगे एलिजिबिलिटी से, मतलब कि तुम्हारी क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए सीए के अंदर Direct Entry Route से जाने के लिए। तो सबसे पहले जो एलिजिबिलिटी है, देखो तुम जो ग्रेजुएशन है वो दो तरीके से हो सकती है, या तो तुम कॉमर्स वाली लाइन में यानी कि बीकॉम से जाओगे, या फिर अदर लाइन बीएससी से हो सकता है, या फिर बीए से हो सकता है, या फिर जितने भी तरीके से ग्रेजुएशन होती है वो अलग। तो एक साइड कैटेगरी आ गई हमारी कॉमर्स वाली, कॉमर्स स्ट्रीम से, बीकॉम से, और दूसरी आ गई हमारी कौन सी वाली जो कि है हमारी अदर, जिसमें बीएससी साइंस वाले और आर्ट्स वाले सारे आ जाते हैं। तो अगर तुम कॉमर्स स्ट्रीम से हो तो तुम्हें एग्रीगेट 55% स्कोर करना है, ठीक है। एग्रीगेट तुम्हें 55% स्कोर करना है। जैसे एज एग्जांपल मैं लूँ कि अगर तुम्हारा टोटल ओवरऑल मिला के 4 ईयर का है या 3 ईयर्स के जितने भी साल की तुम्हारी बीकॉम है, उसमें तुम्हारे अगर 1200 नंबर का है तो उसके 55 नंबर तुम्हें स्कोर करने हैं मिनिमम, मैक्सिमम तो जितना मर्जी करो। और साथ के साथ जो अदर्स वाले बच्चे हैं उनको एटलीस्ट 60% स्कोर करना है एग्रीगेट में, ठीक है। साथ के साथ एक और अपॉर्चुनिटी है, जिन भी बच्चों का सीएस का यानी कि कंपनी सेक्रेटरी का और जिन भी बच्चों का सीएमए का इंटरमीडिएट लेवल क्लियर हो चुका है वो Direct Entry Route को फॉलो करने के लिए एलिजिबल है। सो, तुम्हें एलिजिबिलिटी पता लग गई होगी, बट उससे पहले मैं एक चीज़ बता दूं कि डायरेक्ट एंट्री होता क्या है। तुमने इतना तो सुन लिया, अब डायरेक्ट एंट्री के बारे में सुन लो। डायरेक्ट एंट्री एक ऐसा रूट है जिसमें कि हमें फाउंडेशन जो एग्ज़ाम है, सीए फाउंडेशन जो एग्ज़ाम है, उसे ना देके हम डायरेक्टली इंटरमीडिएट लेवल पे जंप कर जाते हैं। सो, ये बहुत इजी हो जाता है उन बच्चों के लिए जो बीकॉम के बिल्कुल मतलब जिन्होंने बीकॉम पहले से स्टार्ट कर दी है और उन्होंने फाउंड मतलब सीए का सोचा नहीं था, और वो बीकॉम के कुछ लास्ट स्टेजेस पे हैं, जैसे कि या तो सेकंड लास्ट सेमेस्टर पे हैं या लास्ट सेमेस्टर पे हैं, और वो सोच रहे हैं अब बी ये सीए करने का। तो जब वो बच्चे सीए करने का सोच रहे हैं तो वो फाउंडेशन ना देके डायरेक्टली इंटरमीडिएट पे जंप कर सकते हैं। सो, ये उनके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। और चलिए अब आगे स्टार्ट करते हैं इसके आगे की डिटेल्स। साथ के साथ तुम्हें एक और इम्पोर्टेंट चीज़ मैं बता दूं कि ज़रूरी नहीं है कि तुम्हें जो ग्रेजुएशन करनी है या पोस्ट ग्रेजुएशन जो भी करनी है वो तुम्हें सिर्फ रेगुलर कॉलेज से करनी है, ये कोई भी कंपलसरी नहीं है। तुम ओपन यूनिवर्सिटी से भी कर सकते हो।
देखो ये जितनी भी चीज़ें हैं मैंने सारी लिख रखी हैं और ये मैंने डायरेक्टली पीडीएफ से लिखी हैं ताकि आपको वो पीडीएफ पढ़ने में ज़्यादा टाइम ना लगाए और ज़्यादा दिमाग ना लगाओ, कंप्लीटली तुम्हें सारे डिटेल एक 10-15 मिनट की वीडियो में मिल जाए। सो, कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है कि ऑथेंटिक ना हो, सारी चीज़ मैंने पीडीएफ से लिख के फिर लिख रखी है, ठीक है। इसके बाद हम आगे फॉरवर्ड करते हैं, मतलब आगे वीडियो में बढ़ते हैं किस चीज़ पे, स्टेप्स पे। तो हम देखेंगे स्टेप्स हमें किस तरीके से बिल्कुल Direct Entry Route में एंट्री से लेके बिल्कुल फाइनल पार करके हम सीए बन गए वहाँ तक का प्रॉपर मैं 12 स्टेप्स में तुम्हें बता दूंगा, ठीक है। और उसके बाद हम वीडियो को एंड करेंगे। तो भाई ध्यान से, और अगर कहीं पर भी दिक्कत लगे उस चीज़ को तुम नोट कर लेना या स्क्रीनशॉट ले लेना या जैसे भी करके कर लेना, बट एक भी डिटेल मिस नहीं होनी चाहिए और वीडियो को स्किप मत करना। तो चलो स्टार्ट करते हैं हम स्टेप से। सो, सबसे पहला जो स्टेप है वो है तुम्हें रजिस्ट्रेशन करना है, और रजिस्ट्रेशन का लिंक मैं तुम्हें वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। साथ के साथ मैं सोच रहा हूँ कि एक डायरेक्ट एंट्री की रजिस्ट्रेशन, डेमो रजिस्ट्रेशन करने की वीडियो भी मैं अपलोड कर दूँ, जिससे कि जो थोड़े कंप्यूटर फ्रेंडली नहीं है, टेक्नोलॉजी फ्रेंडली नहीं है स्टूडेंट्स, उनको दिक्कत ना हो और वो ईजिली स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें फॉलो कर सके। अगर तुम्हें वो वीडियो चाहिए तो कमेंट में ज़रूर बताना। सबसे पहले हमें करना है रजिस्ट्रेशन। उसके बाद क्या होता है कि मिनिमम 8 महीने का स्टडी पीरियड होता है। जैसे मान लो अगर तुमने जनवरी फरवरी में अगर रजिस्ट्रेशन करा है अभी, ठीक है, तो तुम्हें नवंबर वाला अटेम्प्ट देना होगा इंटरमीडिएट का। सो तुम्हारे इसमें जो डॉक्यूमेंट्स, बेसिक डॉक्यूमेंट्स लगते लगेंगे, आधार कार्ड वगैरह ये सारी चीज़ें। और तुम्हारा क्या होगा कि तुम तुम्हारी सारी पिछली मार्कशीट्स सारी की सारी, अगर तुमने देखो, मैं तुम्हारे पास दो ऑप्शन बताता हूँ क्लियरली। सबसे पहला ऑप्शन है कि तुम्हारी जो ग्रेजुएशन है वो कंप्लीट हो चुकी है, ठीक है, प्रॉपरली कंप्लीटेड है एक साइड में, और दूसरे स्टूडेंट वो होंगे जिनकी ग्रेजुएशन कंप्लीट नहीं है, उनके 5 सेमेस्टर क्लियर हो चुके हैं, या एक तरीके से बोलूँ वो 6 सेमेस्टर में है या फिर फाइनल ईयर में चल रहे हैं उनके। तो उनके लिए क्या ऑप्शन है कि वो प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। जिनका क्लियर हो चुका है वो बिल्कुल एक कंप्लीट रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, बट जिनका भी चल रहा है, अंडर गोइंग है, लास्ट सेमेस्टर है या लास्ट ईयर है, वो क्या कर सकते हैं कि वो प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन के थ्रू एंट्री कर सकते हैं। और प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन में क्या होगा, तुम्हारी पिछली 5 सेमेस्टर की या पिछले 2 ईयर्स की मार्कशीट अटैच होगी, और जिस ईयर का अभी पेपर रह रहा है, यानी कि जिस पेपर को हम तुमने नहीं दिया है, ठीक है, उस पेपर का एडमिट कार्ड या जो भी तुम्हारे पास एक प्रूफ हो कि हाँ ये पेपर मेरा होने वाला है, वो तुम्हें अटैच करके अपलोड करना है, ठीक है। तो दो तुम्हारे पास दोनों ऑप्शन है, अगर तुम्हारा क्लियर नहीं हुआ तो तुम प्रोविजनल करो, क्लियर हो गया तो एक कंप्लीट रजिस्ट्रेशन तुम कर सकते हो। तुम्हें सारी बेसिक डिटेल्स अपनी भरनी होंगी, ठीक है। बेसिक डिटेल्स भरने के बाद अब क्या होगा कि तुम आठ महीने पढ़ाई करोगे, मतलब आठ महीने से पहले तुम पेपर नहीं दे सकते हो। जहाँ से तुमने रजिस्ट्रेशन कराया उसके आठ महीने बाद ही तुम पेपर दे पाओगे। अब चाहे तुम आठ महीने बाद वाला अटैम्प्ट दो या उसके बाद वाला अटैम्प्ट, वो तुम्हारी मर्जी। उसके बाद क्या होगा कि तुम अटैम्प्ट से पहले काम होता है जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और तुम्हें वो भूलना नहीं है। क्या चीज़? तुम्हें एग्ज़ाम फॉर्म भरना है, ठीक है। तो एग्ज़ाम फॉर्म भरने के बाद फिर तुम अपना एग्ज़ाम दोगे, बोथ ग्रुप्स क्लियर करोगे। अब ये कोई कंपलसरी नहीं है कि तुम एक ही बारी में बोथ ग्रुप दो, ठीक है। तुम सिंगल सिंगल करके भी ग्रुप्स निकाल सकते हो, जो कि इंटरमीडिएट लेवल पे दो ग्रुप होते हैं। फर्स्ट ग्रुप में चार पेपर, अब तीन हो गए हैं। फर्स्ट ग्रुप में तीन पेपर, सेकंड ग्रुप में तीन पेपर। तो तुम्हारी इच्छा है तुम एक एक करके निकालो या दोनों एक साथ ग्रुप दे दो, वो तुम्हारे ऊपर डिपेंड करता है। बट जहां तुमने दोनों ग्रुप क्लियर कर लिए उसके बाद का स्टेप क्या है कि तुम्हें आईटीटी की ट्रेनिंग अपनी स्टार्ट करनी पड़ेगी। आईटीटी की ट्रेनिंग इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ट्रेनिंग है। इसमें तुम्हें कंप्यूटर के बारे में बेसिक चीज़ें बताई जाती हैं, जैसे कि तुम्हारा Excel, Word, PowerPoint, Tally, MS Access, ऐसे करके कई सारे सॉफ्टवेयर्स तुम्हें सिखाए जाएंगे। और इस चीज़ का कि तुम्हें किस लेवल पे क्या सिखाया जाता है, क्या एनवायरनमेंट रहता है, इस चीज़ के मैं व्लॉग्स डाल रहा हूँ। तुम जाकर प्लेलिस्ट चेक कर सकते हो, वहाँ पर प्रॉपर व्लॉग डले हुए हैं कि हाँ भाई किस तरीके से क्या एनवायरनमेंट रहता है, क्या सीखने को मिलता है और क्या इंटरेक्शन रहता है टीचर्स का, तो वहाँ तुम चेक कर सकते हो चीज़। इसके बाद जब तुम आईटीटी ट्रेनिंग अपनी कंप्लीट कर लोगे, आईटीटी ट्रेनिंग के साथ साथ तुम्हें अपना ओरिएंटेशन क्लास भी कंप्लीट करना होगा। उसके बाद तुम्हारी दो साल की प्रैक्टिकल ट्रेनिंग चलेगी, राइट। दो साल की प्रैक्टिकल ट्रेनिंग। अब ये प्रैक्टिकल ट्रेनिंग कुछ नहीं है, सिर्फ वही है आर्टिकलशिप, बस नाम चेंज करा है। अब से न्यू स्कीम के बाद से इसे प्रैक्टिकल ट्रेनिंग बोला जाएगा। इंटरमीडिएट के बहुत ग्रुप पास करने के बाद तुम्हें अपना फाइनल में रजिस्ट्रेशन करना होगा, साथ के साथ तुम्हारी प्रैक्टिकल ट्रेनिंग भी चल रही होगी। अब जब तुम्हारा आर्टिकलशिप चल रही होगी उस टाइम पे तुम्हें चार self paced module, online module जो चाल शुरू कर रहे हैं, इसके बारे में मैं एक अलग वीडियो बनाऊंगा जिसमें प्रॉपर डिटेल होगी इसकी, वो देना है, वो घर से ही होगा और उसका एग्जाम भी होगा, ठीक है। सा फिर जब तुम्हारी ये ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगी, यानी कि जब तुम्हारे दो साल की ट्रेनिंग हो गई, अब तुम्हारा क्या क्या हो गया, तुमने फाइनल का रजिस्ट्रेशन करा लिया है, चार सेल्फ पेस्ड ऑनलाइन मॉड्यूल कर लिए हैं, उसका एग्जाम दे दिया है, तुम्हारी प्रैक्टिकल ट्रेनिंग भी खत्म हो गई है। इसके बाद तुम्हें क्या करना है कि अपना फाइनल का एग्ज़ाम देने से पहले, अपना फाइनल का एग्ज़ाम देने से पहले तुम्हें एडवांस आईटीटी ट्रेनिंग करनी पड़ेगी। आईटीटी ट्रेनिंग तुमने सुना, उसमें मैंने क्या बोला था कि तुम्हें बेसिक चीज़ें सिखाई जाती हैं जैसे एक्सेल, पावर पॉइंट, टैली। अब इन्हीं का ही एडवांस वर्जन, यानी कि थोड़ा और एडवांस लेवल पे तुम्हें कंप्यूटर के बारे में सिखाया जाएगा, वो होगा एडवांस आईटीटी का। ये भी कोई पंद्रह या बीस दिन का होता है, इसके बारे में इतनी नॉलेज नहीं है, बट हाँ ये पंद्रह बीस दिन का होता है, इसमें भी तुम्हें उसी तरीके से सिखाया जाता है। अब जब तुम एडवांस आईटीटी का कंप्लीट कर लोगे कोर्स, तुम्हें एक सर्टिफिकेट वहाँ से मिल जाएगा। उसके बाद तुम्हें भरना होगा अपना एग्ज़ाम फॉर्म। एग्ज़ाम फॉर्म अपना फाइनल के लिए, और फाइनल का एग्ज़ाम फॉर्म भरने के बाद तुम अपने फाइनल के एग्ज़ाम दोगे, जो तुम सिंगल ग्रुप दे सकते हो, बोथ ग्रुप दे सकते हो, वो तुम्हारी इच्छा। अब सिंगल ग्रुप बोथ ग्रुप करके तुम जैसे ही बोथ ग्रुप्स उसके पास कर लोगे, एक बारी में दो बारी में जैसे भी, उसके बाद तुम्हारा सीए क्लियर। सो ये प्रॉपर बारह स्टेप्स थे जो कि मैंने यहाँ पर लिख रखे हैं। इसकी मैं फ़ोटो भी लगा दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तुम्हें इसकी फ़ोटो मिल जाएगी, वहाँ से तुम डाउनलोड करके देख सकते हो। बिल्कुल सिंप्लीफाइड वे में मैंने लिख रखा है। तो ये था डायरेक्ट एंट्री का एक प्रॉपर रोड मैप कि तुम्हें कैसे कैसे आगे प्रोसीड करना अगर तुम डायरेक्ट एंट्री रूट को फॉलो करते हो तो। कैसे तुम्हारा रजिस्ट्रेशन होगा, क्या तुम्हारी एलिजिबिलिटी होगी, बीच बीच में कौन सी ट्रेनिंग, कौन से कोर्सेज, कौन सी आईटीटी ट्रेनिंग, कितने ड्यूरेशन की, क्या क्या है, सारा मैंने इस वीडियो में बता दिया है। इस वीडियो के बाद शायद ही तुम्हें और कहीं भटकना पड़े कि हाँ भाई डायरेक्ट एंट्री को मैं कैसे करूँ। साथ के साथ लास्ट में मैं एक बोनस टिप देना चाहूँगा जो लास्ट तक बच्चे देख रहे हैं। देखो, तुम्हारा अगर सेकंड लास्ट ईयर चल रहा है तो तुम एक बार सेकंड लास्ट ईयर नहीं, सेकंड लास्ट सेमेस्टर अगर चल रहा है तो तुम एक बार ट्राई कर सकते हो कि एक बार फाउंडेशन रूट को भी ट्राई किया जाए, ठीक है। तो तुम्हें एक अलग एक्सपोजर मिलेगा कि हाँ फाउंडेशन रूट भी क्या होता है, एग्जाम देने में क्या गड़बड़ है। तो अगर तुम चाहते हो तो फाउंडेशन रूट को भी फॉलो कर सकते हो, अगर तुम्हें लगता है कि हाँ तुम उस चीज़ को क्लियर कर लोगे, क्योंकि तुमने वो पहले पढ़ रखा है। और अगर तुम्हें कोई भी दिक्कत आती है जैसे अकाउंट्स में या लॉ में कुछ टॉपिक समझ नहीं आते, तो मैंने उस चीज़ की एक प्रॉपर प्लेलिस्ट बना रखी है। अकाउंट्स में जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चैप्टर है उनको क्लियरली बेसिक से समझाया हुआ है, उसकी भी प्लेलिस्ट मैं आई बटन पे भी दिखा दूंगा और तुम्हें डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी अगर अकाउंट्स का तुम्हें प्रॉपर एक मेन मेन चैप्टर्स का ओवरव्यू कॉन्सेप्ट चाहिए तो, ठीक है। और अगर तुम्हारा लास्ट सेमेस्टर है तो तुम अपना डायरेक्ट एंट्री रूट को फॉलो कर सकते हो, और डायरेक्ट एंट्री रूट को फॉलो करने की प्रॉपर डिटेल मैंने इस पूरी वीडियो में दे दी है। अगर तुम्हें वीडियो अच्छी लगी हो तो भाई लाइक कर देना ज़रूर, और साथ के साथ सब्सक्राइब कर देना चैनल को और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए। हमारे चैनल पर ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आती रहती है जिससे कि तुम्हारी और नॉलेज बढ़ती जाएगी और तुम्हें सीए कोर्स में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। साथ के साथ इस चैनल पर व्लॉग्स भी आते रहते हैं जो कि एंटरटेनमेंट के साथ साथ तुम्हें इन्फॉर्मेशन भी देंगे कि क्या कैसे होता है एक्चुअल में। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and peace out.